Love Infinite में आप सभी का एक बार फिर से तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है आप सभी का। कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए। आई I mean mean, अगर आपको आपके मन में कोई भी तरह का सवाल चल रहा है जो कि जवाब मिलना मुश्किल हो रहा है, उसको आप टाइप कर दीजिए। हो सकेगा तो मैं वहीं पर जवाब दे सकती हूँ, अदरवाइज़ वीडियो बना के आपको जवाब दूंगी। Okay, thank you so much. तो आज बात करते हैं कि अगर REUNION जस्ट होने ही वाला है तो सबसे बड़ा साइन आपको क्या दिखेगा? I mean angel number आपको कौन सा दिखाई देगा? आपको angel number दिखाई देगा 144। यस, 144 angel number अगर आपको दिखता है, it means you are urging, urging towards your spiritual passion. यानी कि आप एक पैशन की तरफ दौड़ रहे हैं, अपना पैशन, अपना, अपने पैशन को परस्यू कर रहे हैं। क्या आपका passion? Passion in the sense आपकी जो हॉबीज़ हैं उनमें से कोई एक हॉबी ऐसी इतनी ज़बरदस्त कि आपको लगता है कि हाँ, मुझे बस यही काम करना है और कुछ नहीं, यही काम करके मुझे बहुत ज़्यादा संतुष्टि मिलती है। चाहे वो काम दूसरों के लिए वॉलंटियरिंग करना है, फ्री में कुछ काम करना है, या पेड़ पौधों के साथ काम करना है, नेचर के साथ काम करना है, गरीब बेसहारा लोगों के लिए काम करना है, या एनिमल्स के लिए काम करना है, पेड़ पौधे, नदी नाले, इन सब के लिए काम करना है, कुछ भी ऐसा हो सकता है। तो ये आपका पैशन है, इसको आपने आगे फॉलो करना है, परस्यू करना है। आपका क्या एम्बिशन है लाइफ में, क्या गोल है, ये आपको देखना है। तो 144 angel number देखने का मतलब है कि एंजल्स आपको कह रहे हैं कि अगर अभी तक आप जुटे हुए हैं इस अपने मिशन पर, सोल मिशन पर, फिर तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं तो जुट जाइए, बहुत ज़बरदस्त चेंज आपकी लाइफ में आने वाला है। एंजल्स आपको यही कहते हैं, आप लगातार काम पे, मान लीजिए आप लगातार काम में लगे हुए हैं और सोल मिशन पे आप 1-2 साल से भी लगे हुए हैं, ठीक है, और आप बहुत खुश भी हैं, but don't forget that there will be defeat and losing in your way, no matter how hard you try. थोड़ा बहुत डिप्रेशन भी आ सकता है कि इतनी मेहनत करी उसके बाद भी कुछ नहीं मिल रहा है, क्योंकि डिफीट, ये जो हार है, हार के बाद ही तो जीत मिलती है। डिफीट्स आर द पिलर्स और you can say ladders, ladder, सीढ़ी, सीढ़ी है आपकी ये। ज़रा ज़रा सी छोटी छोटी मुश्किलें जो जीवन में आती हैं वही तो सीढ़ियाँ हैं। आप कहते हैं कि इन लॉज ऐसे कह रहे हैं, पेरेंट्स ऐसे कह रहे हैं, हस्बैंड ऐसे कह रहे हैं, या कोई भी कोई भी ऐसा बॉस ऐसा कह रहा है, काम हो ही नहीं रहा। आपका जो सोल मिशन है उसमें जिनकी सहायता की ज़रूरत है। देखिए, ऐसा नहीं होता कि हम बिल्कुल फ्री बीइंग हो गए और हमें किसी की सहायता की ज़रूरत नहीं है। असल में होता कहते हम यही है ना कि ट्विन फ्लेम जर्नी में आप जब आप बिल्कुल फ्री हो जाएं और आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत ही ना पड़े, लेकिन फिर भी बेसिकली लॉजिक लॉजिकली अगर हम सोचें तो हमें ज़रूरत पड़ती है ना। जैसे हमारे हेल्पर्स होते हैं तो उनकी हेल्प तो हमें लेनी पड़ती है, जो सोशल हेल्पर्स होते हैं उनकी हेल्प लेनी पड़ती है, ऐसे ही और लोगों की हेल्प लेनी पड़ती है। तो यहाँ पर ये मतलब नहीं है मेरा कि आप बिल्कुल ही अलग हो जाएं, किसी टापू पे चले जाएं अकेले निर्जन स्थान पे, ऐसा नहीं है। मेरे कहने का मतलब है जब भी किसी की ज़रूरत पड़े आगे बढ़ने के लिए तो वो अगर साथ नहीं देते हैं तो कोई बात नहीं, उसमें रिग्रेट फील ना करें और एकदम से विक्टिम ना हो जाएं। वन फोर फोर देखने का मतलब है कि एंजल्स आपको कह रहे हैं कि आगे बिल्कुल न्यू गिफ्ट आपके लिए बिल्कुल तैयार है। आप ये समझिए कि आपका दरवाज़ा ये बंद है, आप अंधेरे में बैठे हुए हैं और आपने जस्ट दरवाजे को खोलना ही है। खोलते ही आपको बहुत ज़बरदस्त लाइट दिखाई देगी। एक और साइन बताने जा रही हूँ, मैंने एक एंजल नंबर कहा है और एक साइन और बताऊंगी, अभी बताती हूँ। पहले एंजल नंबर को क्लियर करते हैं। अगर वन फोर फोर नंबर आपको दिख रहा है, इट्स अ ऑसम नंबर। ये नंबर आपको यही कहता है कि आपकी सक्सेस बिल्कुल जस्ट जस्ट एक क्लिक दूर है, एक क्लिक दूर है, ठीक है। तो आपने अभी तक जितना भी काम किया है सोसाइटी के लिए, अपने लिए, या जो भी तरह का गोल रहा है आपका, और आपने लगातार उस पर वर्क किया है, हार्ड वर्क किया है, इनर वर्क किया है, बिना थके हारे, बार बार डिफीट मिला है, हार मिली है उसमें, लेकिन फिर भी आप उस पर काम, उस काम पर लगे रहे हैं, उस मिशन पर लगे रहे हैं। इट मीन्स आपके लिए नई ज़िंदगी, नई beginning, new change in your life आगे ऑलरेडी खड़ा है, तैयार है। जैसे कि एंजल्स आपके पास बहुत अच्छे फ्लावर्स लेके खड़े हैं, आपने जिस दरवाज़ा खोलना है और उनको ग्रैब कर लेना है, हाँ, उनको हग कर लेना है, कडल कर लेना है, फिर देखना कितना अच्छा लगता है। मेरे कहने का मतलब है वन फोर फोर अगर नंबर आप देखते हैं तो REUNION बिल्कुल बिल्कुल रेडी है, ठीक है। अब इस नंबर को और भी ज़्यादा तो बढ़ा चढ़ा के बोल सकते हैं, लेकिन एक बात यही है कि किसी भी तरह के बैरियर और डिफ़िकल्टीज़ आपको अब आपको रोक नहीं पाएगी। एंजल्स नंबर यही कहते हैं कि आप हार से ना हारें, ठीक है। जब भी हार आए तो हारे ना, बस ये याद रखें कि हर चीज़ की एक न्यू बिगनिंग होती है और हर एक मुश्किल की खात्मा भी होता है। मुश्किलें हैं तो अंत भी है, ठीक है ना। क्योंकि आप एक क्योंकि आप इस तरह से नहीं बने हुए हैं कि आपको सिर्फ एक स्मूथ रास्ता ही मिलता जाए जीवन में। जो भी जीवन में आप कहीं भी देख लीजिए, सिर्फ इंडिया का ही देख लीजिए, अगर आप इंडिया में रहते हैं तो जो भी बड़े-बड़े लोग हैं जो वाकई बहुत अफ्लुएंट भी हैं या फिर बहुत फेमस भी हैं, क्या उन्हें हार का रास्ता नहीं देखना पड़ा? क्या उनकी कभी किसी ने बेइज्जती बिना बात में यूँ ही नहीं कर दी? क्या उन्हें कभी पैसों की कमी कभी नहीं सताई? क्या उन्हें अपने ही लोगों ने हर्ट नहीं किया? क्या उन्हें अपने ही लोगों ने जब बहुत मुसीबत थी वो छोड़ के नहीं गए? गए हैं। ये सब कुछ उनके साथ हुआ है। जो भी आप चाहे हॉलीवुड एक्टर्स देख लें, एक्ट्रेस देख लें, राइटर्स देख लें, साधु संत संन्यासी देख लें, कोई भी देख लें, उनका जीवन बहुत सारी कठिनाइयों मुश्किलों से भरा हुआ था, कुछ भी पाने में, कुछ भी फेमस होने में। लेकिन उन्होंने फेमस होने के लिए ये काम नहीं किया, लेकिन उन्होंने कभी पैसे कमाने के लिए ये काम नहीं किया। अगर उनका पैशन था एक्टिंग करना तो उन्होंने पैशन को अपना अपनाया है। अगर उनका पैशन था स्पिरिचुअलिटी की ओर जाना, या फिर उनका पैशन था कि दूसरों को सजग करना स्पिरिचुअलिटी के ही थ्रू, गुरु बनना, या और भी कुछ जो भी वो एंटरप्रेन्योर बने हुए हैं, तो उन्होंने क्या किया है, पहले देखा है कि सर्विस, सबसे पहले सर्विस कैसी देनी है। तो सबसे पहले सर्विस की ओर उन्होंने देखा कि मैं सेवा करूँगा तो मेवा मिलेगा। सिंपल सा फंडा, सेवा करेंगे तो मेवा मिलेगा। आप बिना किसी लाग लपेट के, बिना किसी इस चीज़ के कि मुझे मिलेगा, मुझे मिलेगा, इससे मुझे ये मिलेगा, इससे मुझे ये मिलेगा, तो फिर काम उतनी तेज़ी से और उतनी अच्छाई से, सच्चाई से नहीं हो पाता है। और आपके अंदर थोड़ा सा डिप्रेशन भी आता है कि क्या यार इतना काम किया इतना ही मिला, इतना काम किया इतना ही मिला, बार बार आप यही सोचते हैं। तो वन फोर फोर देखने का मतलब यही है कि एंजल्स आपको कह रहे हैं कि आप ऑलरेडी बहुत अच्छे पथ पे चले हुए हैं, लगातार आपने अपने लिए काम किया है। तो सक्सेस, सक्सेस का मतलब आप पैसे से भी लगा सकते हैं, कोई एग्ज़ाम क्रैक करना है उससे लगा सकते हैं, कोई जॉब या एंटरप्रेन्योरशिप पानी है वो लगा सकते हैं, कोई फैक्ट्री खोलनी है, कुछ भी करना है, कोई एनजीओ खोलना है, कुछ भी आपने करना है, ठीक है ना, तो वो आपको मिल रहा है। साथ ही साथ नेम फेम अपने आप पीछे पीछे आ रहा है। आपने सोचा भी नहीं होगा कि मेरा नाम इतनी इतनी जगह फैल जाएगा, न्यूज़पेपर, टीवी, रेडियोज़ में आने लगेगा, और वो आ रहा है, चाहे वो थोड़े ही माध्यम से आ रहा है, चाहे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ही आ रहा है, चाहे सिटी के लेवल पर आपका न्यूज़पेपर और रेडियो पर आ रहा है, पर आ रहा है ना। और लोगों से आप यानी कि थोड़ा सा अलग है, यूनिक है ना, इसीलिए आ रहा है आपका नाम। तो इस चीज़ के लिए वन फोर फोर देखने का मतलब है कि REUNION बिल्कुल संभव है। आपने अपने आप से रीयूनाइट हो चुके हैं ना, तो अब आपका अपने डीएम से, यानी कि ट्विन फ्लेम जर्नी में अपने डीएम से आपका REUNION बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तय है। Thank you so much. अब आगे एक चीज़ मैं कह रही थी जो मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसमें ये था कि एक ऐसे मतलब एक रात के समय में अंधेरा टाइम था और बिल्कुल लाइट ऑफ भी थी, सोने का टाइम हो गया था, मैंने स्विच ऑफ किया लाइट को और बस सोने के लिए ही लेटी थी और एकदम से आंखें बंद की तो इतनी तेज़ रोशनी आई और ऐसा फील हुआ कि दरवाज़ा खुला है मेरे ही गेट का जिस रूम में मैं सो रही हूँ और उसमें से इतनी ब्राइट वाइट लाइट निकल के आ रही है ना कि मेरे चारों तरफ मैं वाइट लाइट में बह गई। मुझे ऐसा लगने लगा कि बहुत तेज़ रोशनी है, सूर्य से भी ज़्यादा, सूरज से भी ज़्यादा तेज़ रोशनी। उसका कोई कंपैरिजन है ही नहीं, उस वाइट लाइट का कोई कंपैरिजन मैं बता ही नहीं सकती कि इस लाइट से, या मैंने सूर्य बोल दिया, सन, सन से भी ज़्यादा इतनी लाइट थी कि ऐसा लग रहा था कि इतना ब्राइट लाइट, इतनी वाइट कि मेरी आंखें चुंधिया रही थी, तकलीफ़ हो रही थी मेरी आंखों को उस लाइट में देखने में, इतनी ब्राइट लाइट। और साथ ही साथ हैप्पीनेस का फीलिंग आना, साथ ही साथ हैप्पीनेस का जो फीलिंग था ना, वो मुझे अपने आप में बहुत खुश कर गया। और मुझे कोई ज़रूरत ही नहीं थी कि REUNION की या किसी भी चीज़ की, वो रहे ना रहें, वो यहाँ से दूर चले जाएं डीएम मेरे, तो मुझे, मैंने कभी सोचा ही नहीं था कि ये एक तरह से वापस REUNION होगा। तो दिस इज़ कॉल्ड REUNION का साइन, यही कह सकते हैं आप। तो वन फोर फोर अगर आपको नंबर दिखता है और ये ब्राइट लाइट दिखती है ना आपको, अगर एक बार दिखी है, एक बार भी, तो ये REUNION का साइन है। Thank you so much and wish you all the best. Bye bye.